गुद मॉर्निंग प्रस्टू क्लास लास्ट वीडियो में हम ट्रांसलेशन के बारे में डिस्कस कर रहे थे कि कैसे हम अमाइनो एसीड्स टी आर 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 आ और आ और आर आ का यूज़ करके पोली पेप्टाइड की चेन की फॉर्मेशन कर सकते हैं आर पोली पेप्टाइड की चेन बन चुक एह मतलब माइन प्रोटीन की फॉर्मेशन हो चुक है तो नेक्स्ट काम क्या होगा जीन एक्सप्रेस करेगी खुदका जो एक परिटिकलर करेक्टर है उसको जीन एक्सप्रेस करेगी इसलिए आम एक टर्म पढ़ेंगे ने हैं बहुत सारेवल पर नियुक्डे कर सकते हैं अब लोज प्रोटीक लेहलों को पर्टिक्लर यायन मैं को परटिकलर करें किसी आख बहुत है क्या है। यहां पर पास प्रेशन को चार्म करना बहुत जरूरी जीन्स का जो सारा मेकैनिजम है वह एक रेगुलेटेड वे में हो अधर्वाइस क्या हो सकता है जीन्स क्या कर सकते है एबनोर्मल एंजाइम के लिए भी काम कर सकती है तो इसलिए हम क्या पड़ रहें रेगुलेशन और जीन एक्सफ्रेशं अब जो जीन के एक्सफ्रेशन उसको जैवल पर रेगुलेट कर सकते हैं में हम पढ़ेंगे क्या हमारे पास 4 लेवल्स है जहां पर हम क्या कर सकते हैं जीन के एक्सफ्रेशन को रेगुलेट कर पाएंगे फरस्ट क्या है at transcriptional level जब हम transcription की process कर रहे हैं मतलब DNA से mRNA की process हो रही है उस time पर हम क्या कर सकते हैं gene के expression को regulate कर सकते हैं मतलब आगे process को continue ही ना होने थे ठीक है so transcription level पर जब हमारे पास formation होती है किस की formation होती है transcriptional level पर primary transcript की सबसे पहले हमारे पास क्या बना था प्राइमरी ट्रांस्क्रिप्ट बना था ना सो प्राइमरी ट्रांस्क्रिप्ट की फॉर्मेशन के टाइम पे डूरिंग क्या ट्रांस्क्रिप्शन हम क्या कर सकते हैं जीन को रेगुलेट कर सकते हैं फर्दर उसको मुझ ना होने दिए व नेक्सट कब रेगुलेट कर सकते हैं जब चो हमारे पास HN RNA बन रहा था उसकी प्रोसेसिंग के टाइम कर जब प्रोसेसिंग हो रही है किसकी HN RNA की तो प्रोसेसिंग के टाइम पे क्या किया जाता है सबसे पहले exon part जो हमें सिर्फ उसको रखना है तो हमें In depuis one part को remove करना था तो इसको remove करने के लिए हम ने प्ने स्पलाइस की थी। स्प्लाइसीं का मतलब क्या होता है कट लगाए गये यह, इस से क्या हुआ थह चो Intern Oh Part है वह कट कर दिया गया था और फिर exon Phase को क्या कर लिया था हमने Estamos कि हमें में में किसकी रिक्वार्मेंट कोंई सिर्फ में has a वह एक जोन प्रोसेसि enough daw Roy Ke broken कर सकते हैं सफिर क्या होगा जिब ट्रांसफर किया जा रहा है मारेन कीया जा रहा है मारम इनकी फोर्मेशन का हुई थी दोनों ओंनों के फोर्मेशन का होती नुकलिस में, so during transfer of mRNA from nucleus to cytoplasm, ठीक है, क्योंकि cytoplasm में क्या होगा, protein की synthesis होगी, तो नुकलिस से mRNA को cytoplasm तक transfer किया जाता है, उस time पे भी हम gene के expression को regulate कर सकते हैं, और last जो final हमारे पास regulation का mechanism है, किस level पे कर सकते हैं, वो है, translation level पे, क्या है, translation level पे भी हम कर सकते हैं, translation के बाद तो क्या हमारे पास proteins की formation हो जाएगी, उसके बाद हमारे पास कोई regulatory mechanism नहीं हो सकता, तो last level क्या रहेगा हमारे पास, operon system पहले हैं, ठीक है, so next time discuss कर रहे हैं about operon system, ठीक है, operon system बहुत एक important point है, इसको आप बहुत अच्छे से करेंगे, आज सिर्फ intro होगा, next video में इसके system के बारे में discuss करेंगे, कि कैसे कैसे work हो रहा है, so operon system में क्या हो रहा है, सबसे पहले, दो scientist थे, एक थे Jacob, और दूसरे थे Monard, इन दोनों scientist ने क्या बताया, कि चो हमारे genetic material, मतलब चो हमारे DNA है न, उसके पास कुछ regulating gene present होती है, क्या present होती है, regulating gene present होती है, जो की क्या कर सकती है, regulation कर सकती है, proper characters को regulate कर सकती है, gene के expression को regulate किया जा सकती है, operon क्या होती है, सबसे पहले definition हमें पता होनी चाहिए, operon is a part of genetic material, which act as single regulating unit, ठीक है, operon वो पार्ट होता है genetic material का, जो की एक single regulating unit की तरह act करेगा, अब इस operon के कुछ पार्ट होती है, ठीक है, operon के क्या है, कुछ पार्ट है, क्या-क्या पार्ट होंगे operon का, structural gene हो सकती है, अब DNA की बात कर रहे है, structural gene तो होगी ही, structural gene हमने, जो transcription की process थी, उसमें भी पढ़ा था, front portion पर structural gene के क्या टाइच होता है, promoter, last में क्या टाइच होता है, terminator, तो structural gene present होगी, और क्या present होगा, promoter reason, promoter reason है, तो promoter genes लिख देंगे, और एक repressor, repressor का मतलब क्या है, जो किसी भी काम को repress कर रहा है, रोकने का काम कर रहा है, और हम बोल सकते हैं, इसको regulator gene, ठीक है, तो ये काम रहेगा, operon एक system है, जो की genetic material का part है, एक single regulating unit की तरह काम कर रहा है, actions को control करने का काम कर रहा है, इसके तीन major part होंगे, structural gene, promoter gene, और एक repressor, और वीकन से regulator gene, ये रहेंगे, ठीक है, operon system, prokeriors में बहुत common है, ठीक है, तो यहाँ पर हम prokeriors के बारे में discuss करेंगे, जो भी operon system होगे, दो main operon system होते हैं, two types होंगे, operon system के, two types में से, जो first type है हमारे पास, वो क्या होता है, inducible, और दूसरा क्या होता है, repressible, ठीक है, दो type के operon system होंगे, एक है inducible, दूसरा क्या है, repressible, inducible ऐसा system है, जो normally क्या रहेगा, off रहेगा, बंद होता है, बट उसको हम क्या कर सकते हैं, on कर सकते हैं, किसी specific time पर, induce किया जा सकता है, मतलब उसको on किया जा सकता है, repressible क्या, normally तो on रहेगा, बट किसी specific situation के according, उसको क्या किया जा सकता है, off किया जा सकता है, so ये काम रहेगा, operon regulation का ही काम कर रहे, दो type के है, आप किस लिए बस के according हम सिर्फ inducible को ही discuss करेंगे, आज के लिए हम बस इतना ही करेंगे, okay, thank you.